Hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is Amara from Amara's Kitchen. I hope you all are doing good and great. आज मेरे किचन में बना है ये Sohbat, जो कि एक बहुत ही फेमस डिश है DI Khan की और पेशावर में इसको Painda के नाम से जाना जाता है। ये डिश बहुत ही अच्छी है। इसमें घर में जो मसाले मौजूद होते हैं आप उसी से इसको बना सकते हैं। ये बहुत ही कलरफुल सी डिश है और बहुत ही सिंपली जो है ये कुक हो जाती है और इसका बहुत अच्छा टेस्ट है। तो मैंने इसमें अंदर हाफ़ टी स्पून ली है लाल मिर्च, एक टेबल स्पून लिया है हमने धनिया का पाउडर, इसके अलावा इसके अंदर लिया है एक लीमू का रस, हाफ़ टी स्पून हमने लिया है सफ़ेद ज़ीरे का पाउडर, इसको भून के फिर इसका पाउडर बना लिया था मैंने। उसके बाद इसके अंदर हाफ़ टी स्पून हमने ली है पेपरिका और हाफ़ टी स्पून हल्दी। अगर पेपरिका ना हो तो आप कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ कर लें। इसके अलावा इसके अंदर तीन छोटे साइज़ के मैंने टमाटर हैं, उनको बारीक बारीक चॉप करके उनको फिर इस तरह से टुकड़ों में कर लिया था। और देसी घी लिया है, अगर देसी घी नहीं है तो नॉर्मल घी या ऑयल ले सकते हैं। चिकन लिए हमने हाफ़ के जी और इस चिकन को मैंने दरमियाने टुकड़ों में कटवा लिया था। आलू बुखारे लिए हमने सात से आठ, आप कम और ज़्यादा कर सकते हैं। प्याज ली हैं दो बड़ी साइज़ की, उनको बारीक बारीक जो है वो चॉप कर लिया था। नमक लिया है मैंने हस्ब ज़रूरत। इसके अलावा ज़ीरा आधा टीस्पून लिया है, बड़ी इलायची एक, तीन छोटी इलायची और दो बादियान के फूल। पानी जो है वो हम दो लीटर के करीब लेंगे। और ये जो दही है वो डेयरी का दही है और इसको अच्छे से मैंने फेंट लिया था और ये तकरीबन एक कप के बराबर है। प्याला बड़ा है तो आपको कम लग रहा होगा, ये एक कप के बराबर है। एक पतीले को आप जो है वो चूल्हे पे चढ़ा दें और उसके बाद उसके अंदर घी को शामिल कर दें। अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो आप बनास्पति यूज़ कर लें, ऑयल ना यूज़ करें, ऑयल में इतना अच्छा ये नहीं बनता है। जब घी मेल्ट हो जाए तो उसके बाद इसके अंदर आप जो है वो प्याज शामिल कर लें और प्याज को आपको उस वक्त तक पकाना है जब तक कि इसका रंग ना बदल जाए। प्याज जो है वो हमारी तकरीबन पक चुकी है और अब ये क्योंकि ब्राउन होने जा रही है तो इसी वक्त हम इसके अंदर हमारे जितने साबुत मसाले थे वो हम डाल देंगे, यानी कि एक बड़ी काली इलायची जिसे कहते हैं वो, तीन छोटे साइज़ की हमारे पास जो हरी इलायची होती है वो, दो बादियान के फूल, इसमें दो बादियान के फूल काफ़ी होंगे क्योंकि मुर्गी डेढ़ किलो है, और एक टीस्पून के करीब ये ज़ीरा आपने इसके अंदर शामिल करके इसको अच्छे से चला लें। हमें प्याज को क्रिस्पी नहीं करना, इसलिए हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी शामिल कर रहे हैं। एक चमचा चलाएं और उसके बाद इसको ढक के रख दें ताकि प्याज नरम हो जाए। दस मिनट के बाद मैंने इसका ढक्कन हटाया था और मसाले की शक्ल कुछ इस तरह से हो गई थी। घी जो है वो अलग से सेपरेट होकर ऊपर आ रहा था।
अब इसके अंदर हम ये टमाटर शामिल कर देंगे और इन टमाटरों को डालते ही हम इसको अच्छे से भून लेंगे। याद रखें टमाटर का साइज़ छोटा रखना है। छोटे रखने का फ़ायदा ये होगा कि आसानी से गल जाएंगे और ख़ुद मसाले के अंदर अच्छे से शामिल हो जाएंगे। क्योंकि टमाटर पानी छोड़ते हैं तो आप इसको ढक के रख दें ताकि ये अपने ही पानी में ख़ुद से कुक हो जाएं। और मैंने इसको पाँच मिनट के लिए रखा था और उसके बाद मैंने ढक्कन हटाया तो टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो चुके थे। और इन सॉफ्ट टमाटर का फ़ायदा ये होगा कि अब इनको हमें ज़्यादा भूनना या गलाना नहीं पड़ेगा, ये खुद ही से अपने पानी के अंदर गल चुके हैं। अब इस पॉइंट पे हम इसके अंदर अपने तमाम मसाले ऐड कर लेंगे, जैसे कि लाल मिर्च थी, पेपरिका था, इसके अलावा हमारे पास हल्दी थी और नमक। ये मसाले हम इस पॉइंट पे ऐड कर लेंगे और फिर इसको हम भून लेंगे। और याद रखिएगा कि मसाला जलना नहीं चाहिए, तो इसलिए अगर आपको लगे कि मसाला लग रहा है तो आप उसमें इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी शामिल कर सकते हैं। अब आप इसके अंदर सफ़ेद ज़ीरे का पाउडर डाल दें और साथ ही आपका जो धनिया का पाउडर था वो भी इसके अंदर शामिल कर दें। और इस तरह से हमारे पास जितने ड्राई इंग्रेडिएंट्स थे वो इसके अंदर शामिल हो चुके हैं। अब इन सबको आप अच्छे से मिक्स कर लें। अब मैं इसके अंदर वन फोर्थ कप पानी ऐड करूँगी ताकि मसाले जो हैं वो अच्छे से भुन जाएं और उसके बाद इसको हम ढक देंगे। दस मिनट तक मैंने इसको ढक के रखा था और इस तरह से मसाला जो है वो नीचे बैठ गया और ऑयल ऊपर सेपरेट होने लगा। इस पॉइंट पे आप इसके अंदर अपनी चिकन को शामिल कर दें। वैसे Sobat जो है वो देसी चिकन में बनती है, लेकिन मैंने जो है वो जो नॉर्मल हमें फार्म की जो चिकन होती है उसमें बनाई है। चिकन को अच्छे से आपको जो है वो मिक्स कर लेना है ताकि मसाला चिकन के ऊपर अच्छे से लग जाए। और उसके बाद जब आप चिकन को इस तरह से भून लें तो आपने इसको ढक कर रख देना है दोबारा से। ढकने का फ़ायदा ये होगा कि चिकन पानी छोड़ती है तो चिकन भी अपने पानी में गल जाएगी। मैंने पंद्रह मिनट तक ढकने को रखा था और आप देख सकते हैं कि चिकन ने काफ़ी पानी छोड़ा है और चिकन का कलर भी चेंज हो गया, यानी कि ये हाफ डन हो चुकी है। आप इस पॉइंट पे इसको फ्रीज़ भी कर सकते हैं अप टू वन मंथ। तो वो लोग जो बिज़नेस करना चाहते हैं इसका, वो इस पॉइंट पे इसको फ्रीज़ कर करके सेव करके रख सकते हैं। और जैसे ही ऑर्डर आए तो आप फिर इसके अंदर बाकी का प्रोसेस स्टार्ट करें। तो इसके बाद आप इसके अंदर दही शामिल कर लेंगे और दही के साथ साथ आलू बुखारा भी शामिल कर लेंगे। दही मैंने फिटा हुआ यूज़ किया है। फिटे हुए दही का फ़ायदा ये होता है कि लम्स नहीं बनते हैं और आपके salan के ऊपर वो कच्चा कच्चा सा दही का लुक नहीं आता, बहुत स्मूथ और फाइन दही बनता है।
अब फिर आपको इसको ढक के रख देना है। इसमें ढक्कन लगाना की है क्योंकि आपको एंड में जो पानी डालना होगा वो आपको शोरबे के लिए चाहिए होगा, इसलिए आप इसको जो है वो हर स्टेप के बाद जहाँ जहाँ मैंने ढक्कन लगाने को बोला है यानी कि ढकने को बोला है, आप इसको ढकते जाएं। लेकिन दही ने भी कितना पानी छोड़ा है और अब ये बहुत हाई फ्लेम पर है, जिस तरह से आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर बबल्स आ रहे हैं। तो यही पॉइंट है जिसका हमें वेट करना है और उस वक्त तक वेट करना है जब तक कि इसके ऊपर तीरा ऊपर ना आ जाए। थोड़ा सा पानी शामिल किया है मैंने ताकि मेरा ये शोरबा जो है वो अच्छे से मसाले में मिल जाए। आप हल्का सा चमचा चलाएं इसको और उसके बाद इसको इसी पॉइंट पे हाई फ्लेम के ऊपर छोड़ दें और उस वक्त तक छोड़ दें जब तक कि ये बॉईल हो हो के इसके ऊपर जो है वो पूरा तीरा ना आ जाए। बस हमें इसी पॉइंट का इंतज़ार करना था। जब ये तीरा ऊपर आ गया तो हल्का सा ये तीरा आप निकाल के सेव कर लें, जो कि हम लेटर स्टेज पे यूज़ करेंगे, और इसको थोड़ा सा ऐसे ही पकने दें। जब आपको लगे कि पूरे में बबल्स अच्छे से आ गए हैं, जिस तरह आप देख सकते हैं कि मेरे salan में हर जगह बबल्स आ चुके हैं, तो इसका मतलब है कि शोरबा ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। अब हम इसको फाइनली ढककर 20 मिनट के लिए पकाएंगे खाली, और 20 मिनट के बाद हम इसका चूल्हा जो है वो बंद कर देंगे। मैंने यहाँ चूल्हा बंद कर दिया है और ये मेरा salan का फाइनल लुक है। आप देख सकते हैं शोरबा कितना अच्छा और कितने अच्छे कलर का बना है। ये अच्छा कलर इसका इसी वजह से आया क्योंकि हमने इसके अंदर पेपरिका शामिल की थी। आप चाहें तो कश्मीरी मिर्च भी शामिल कर सकते हैं। अब एक प्याले में मैं जो है वो शोरबा और थोड़ी सी चिकन जो है वो बाहर निकाल रही हूँ और उसके बाद मैं आपको इसका डिस्प्ले करना सिखाऊंगी। एक प्याले में मैं ये पतली Roti जो मैंने बेली थी और उसको बना लिया था, इसके टुकड़े करके मैं इस तरह से डाल रही हूँ। कुछ टुकड़े मैंने पहले से किए हुए थे, वो भी मैं इसके अंदर शामिल कर रही हूँ। ये बहुत ही बारीक Roti बिलती है इसकी। अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो कमेंट बॉक्स में मुझसे ज़रूर कह दीजिएगा, मैं आपसे recipe share कर लूँगी। अब हम Roti के ऊपर जो है ये हमारा शोरबा ऐड करेंगे और शोरबा हम इतना डालेंगे कि Roti उसमें अच्छे से भीग जाए। और जब हम इसके अंदर अपना डिज़ायर क्वांटिटी का शोरबा डाल लेंगे तो फिर इस Roti को इस शोरबे में हम भीगने देंगे और उस वक्त तक भीगने देंगे जब तक कि Roti इस पूरे शोरबे को अपने अंदर जज्ब यानी अब्जॉर्ब ना कर ले। और जैसे ही वो उसको जज्ब कर लेगी तो फिर हम फर्दर इसके प्रोसेस के साथ कंटिन्यू करेंगे। जहाँ आपको लगे कि Roti नहीं भीग रही है, आप इस तरह से उसको सेट भी कर सकते हैं। Roti मेरी अच्छी तरह से भीग चुकी है तो अब मैं इसके ऊपर इस चिकन को ऐड कर रही हूँ। और चिकन हमेशा इस तरह से रखी जाती है, साथ मत रखिएगा, चिकन ऊपर से रखिएगा। अब आप इसको डेकोरेट कर लें। तो डेकोरेट करने के लिए मैंने प्याज को इस तरह गोल गोल छल्लों में काट लिया था। इसके अलावा मैं इसके अंदर ये हरा धनिया बहुत बारीक करके शामिल कर रही हूँ और इसके अलावा इसके अंदर मैं थोड़ी सी मोटी मिर्चें जो है वो मैंने मोटी मोटी चॉप कर ली थी, वो डाल रही हूँ। अब जो मैंने आपको बताया था कि तीरा हम सेव कर रहे हैं, उसको मैं इस तरह से इसके ऊपर ड्रिजल कर रही हूँ।
तीरा सेव करने से क्या होता है कि डिश का लुक अच्छा सा आ जाता है और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल या ढाबा स्टाइल लगने लगती है। तो जहाँ आपको लगे तीरा कम है वहाँ आप ज़्यादा पोर कर सकते हैं। So this is the final look of this recipe. I hope you guys enjoyed watching it. अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस रेसिपी को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप नोटिफाइड रहें। कोई रिक्वेस्ट हो या कोई डिमांड हो तो उसको कमेंट बॉक्स में शेयर करें। Till then take care, bye.